दोस्तों, इन दिनों बीजेपी में ऐसा कोई राज्य नहीं है जहां पर विरोध की, तनातनी की खबरें सामने ना आ रही हों, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे बिहार हो। और अब राजस्थान में जो अदावत अब तक लुकी छिपी चल रही थी वो मंचों पर खुलकर नजर आने लगी है। दरअसल राजस्थान में बीजेपी के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ के पदभार का कार्यक्रम था। बीजेपी के राजस्थान के मुख्यालय में यह कार्यक्रम रखा गया। मदन राठौड़ को वसुंधरा राजे कैंप का नेता माना जाता है, उनका करीबी माना जाता है और ये आज देखने को मिला भी जब वसुंधरा राजे ने मदन राठौड़ की शान में कसीदे पढ़ दिए और उनको जमीनी ईमानदार कार्यकर्ता बताया। मंच पर यह भी दिखा कि किस तरह वसुंधरा राजे और भजनलाल शर्मा के बीच तनातनी है, दोनों के बीच की नाराजगी भी देखने को मिली और मदन राठौड़ और वसुंधरा राजे आपस में गुफ्तगू करते हुए भी नजर आए। दिया कुमारी और वसुंधरा राजे के बीच की तलखियां भी नजर आ गईं। लेकिन दोस्तों, वसुंधरा राजे ने इस मंच पर जो कहा, जो बयान दिया, वो इशारा राजस्थान के बीजेपी नेताओं के लिए तो था ही, बल्कि दिल्ली के आला कमान के लिए भी था। वसुंधरा ने कहा कि पद, कद और मद, इन तीन बातों का राजनीति में हमेशा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि राजनीति में उतार चढ़ाव लगे रहते हैं और जिसको मद आ जाता है यानी कि अहंकार हो जाता है, फिर उसका ना पद रह जाता है ना कद रह जाता है और राजनीति में ये हमें उतार चढ़ाव सिखाते हैं। वसुंधरा ने किस अंदाज में jaipur और दिल्ली दोनों जगह के नेताओं को अपने निशाने पर ले लिया, आप सबसे पहले वसुंधरा की वो बात सुनिए।
राजनीति के का दूसरा नाम जो है ना वो है उतार चढ़ाव। महाराज, हर व्यक्ति को इसी दौर में से गुजरना पड़ता है, पर हर व्यक्ति के समक्ष जब ये इस चीजों के बारे में सोचता है तो तीन चीज ध्यान में आने की जरूरत है महाराज। ये तीन चीज का बना होता है, पद, मद और कद। ये तीन चीज हैं जिसके ऊपर अपने सबको ध्यान देने की जरूरत है।
दोस्तों, इसी पदभार कार्यक्रम में हमने देखा कि वसुंधरा राजे भजनलाल शर्मा से कुछ नाराजगी जताते हुए भी नजर आई और भजनलाल शर्मा चुपचाप उनकी बात को सुनते रहे। मंच पर तमाम नेता मौजूद थे, लेकिन राजस्थान के जो नवनियुक्त प्रभारी हैं राधा मोहन सिंह, वो इस कार्यक्रम में नहीं आए। मदन राठौड़ वसुंधरा राजे की सरकार में उप मुख्य सचेतक रह चुके हैं और वसुंधरा राजे कैंप के ही नेता हैं। फिलहाल वो राज्यसभा के सांसद हैं। वसुंधरा राजे के भाषण में निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी भी निशाने पर रहे। हालांकि वसुंधरा ने उनका नाम नहीं लिया, वसुंधरा ने नाम किसी नेता का नहीं लिया, लेकिन निशाना उन्होंने साध दिया कि अहंकार में नहीं रहना चाहिए, पद के गुमान में नहीं रहना चाहिए। जाहिर सी बात है कि उनका इशारा मोदी और शाह की तरफ था।
क्योंकि वसुंधरा राजे राजस्थान में मुख्यमंत्री नहीं बनाई गई, बल्कि भजन लाल शर्मा जो पहली बार विधायक हैं उनको मुख्यमंत्री बना दिया गया और यह बात वसुंधरा को लगातार कचोट रही है। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से वसुंधरा राजे अचानक राजस्थान की राजनीति में सक्रिय हो गई हैं। वो कभी स्कूटर पर बैठकर कार्यकर्ताओं के बीच निकल जाती हैं तो कभी बारिश में भीगते हुए लोगों की समस्याएं सुनने के लिए पहुंच जाती हैं। कभी महिला नेताओं के बीच शिरकत करती हैं तो कभी बुजुर्गों के साथ नजर आती हैं और पिछले कुछ दिनों से उनकी सक्रियता वसुंधरा राजे के विरोधियों को अखरने लगी है। तो क्या वसुंधरा राजे भी राजस्थान में कोई बड़ा खेल करने वाली हैं? क्या वसुंधरा कैंप के विधायक बहुत जल्द राजस्थान में अलग-अलग सुर बोलते हुए नजर आ सकते हैं? दोस्तों, बीच में दिया कुमारी और भजनलाल शर्मा के बीच तलखियों की खबरें आई। किरोड़ी लाल मीणा ने इस्तीफा दे दिया। वसुंधरा राजे कैंप के कई विधायक सदन में सरकार को घेरते हुए नजर आए। ये तमाम बातें ये संकेत देती हैं कि भजनलाल शर्मा के लिए राजस्थान की राहें अब बिल्कुल आसान नहीं है और खासतौर पर 4 जून के बाद से जब से दिल्ली में बीजेपी को बहुमत नहीं मिला है तब से कई राज्यों में विरोधी स्वर उठने लगे हैं। अब देखना होगा वसुंधरा राजे राजस्थान की राजनीति में कौन सा नया और अनोखा गेम करने वाली हैं। क्या वसुंधरा राजे राजस्थान की राजनीति में एक बार फिर से बिग फैक्टर बन सकती हैं? इस खबर पर दोस्तों आपकी जो भी राय हो, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर भेजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।